So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे NHPC लिमिटेड के साथ। NHPC लिमिटेड की अगर हम बात करें तो स्टॉक में लास्ट ट्रेडिंग सीजन मॉर्निंग में हमें गिरावट नजर आई थी, बट उसके बाद स्टॉक ने अच्छी रिकवरी भी बताई। बट अगेन स्टॉक में अगर देखिए एक फॉल कंटिन्यू हुआ, क्योंकि मार्केट भी कहीं ना कहीं नेगेटिव नजर आ रहा था। बट तेईस तारीख के लिए स्टॉक में आप रेडी रह सकते हो। यहाँ पर बजट के लिए कई बड़े फर्म्स की ओर से NHPC को रिकमेंड किया गया था। साथ ही बात करेंगे इसके डिविडेंड को लेकर, क्या हमें upcoming trading season, upcoming events में डिविडेंड का अनाउंसमेंट होता हुआ नजर आ सकता है या नहीं, तो उसको लेकर भी हम डिस्कशन करने वाले, कुछ डेट्स मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो NHPC लास्ट ट्रेडिंग सीजन जैसे मैंने बताया एक सौ पाँच रुपये चौरानवे पैसे पे एक स्टॉक क्लोजिंग देता है। साथ ही एक बड़ी डील भी इसने की है एक बड़ी कंपनी के साथ। यहाँ पर उस कंपनी का नाम मैं बता देता हूँ, बट ऑर्डर बुक कितनी बड़ी हो गई है इसकी, तो उस पर हम नज़र डालें तो सोलह हज़ार दो सौ बावन करोड़ की ऑर्डर बुक हो गई है NHPC के। टाटा ग्रुप की एक मल्टीबैगर सोलार पावर कंपनी के साथ इन्होंने NHPC ने एक एमओयू साइन किया है। कंपनी कौन सी है, किस कंपनी के साथ इन्होंने एमओयू साइन किया है, तो Tata power renewable energy limited, Tata power की एक सब्सिडरी कंपनी है, उसके साथ NHPC की ओर से अगर देखें एक रूफटॉप सोलार पैनल के गवर्नमेंट की ओर से जो स्कीम यहाँ पर चलाई जा रही थी उसके इंस्टॉलेशन के लिए यहाँ पर ये डील साइन हुई है। बिल्कुल यहाँ पर एक बड़ी चीज़ हमें देखने को मिल सक मिल रही है, और जो हंड्रेड परसेंट सोलराइजेशन का जो एम है गवर्नमेंट का, वो 2025 तक कंप्लीट करने की यहाँ पर पूरी पूरी प्लानिंग चल रही है। तो एक बड़ी यहाँ पर अगर देखें एक बड़ी डील हुई है दोनों ही कंपनीज़ के बीच, और इसका एक इम्पैक्ट जो है हमें अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन स्टॉक के ऊपर पड़ता हुआ नजर आ सकता है। पिछले पाँच दिनों से स्टॉक जो है कंटिन्यू गिर रहा है, एक अच्छी बढ़त के बाद एक महीने की भी बात करें स्टॉक पहले काफ़ी हद तक बढ़ा, बट उसके बाद शेयर में अगर आप देखोगे अब अगेन एक गिरावट हमें देखने को मिलती है। अब बट शेयर में हम पॉजिटिव है अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन के लिए। यहाँ पर अगर देखिए जा, देखा जाए तो कुछ चीज़ें अब डिस्कस कर लेते हैं। Government grant three months extensions to R P Goyal as NHPC C M D. तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर को को लेकर एक बड़ी घोषणा यहाँ पर हुई है। गवर्नमेंट ने अगर देखें तीन महीने के लिए आर पी गोयल जो एज अ डायरेक्टर चेयरमैन है उससे आगे बढ़ा दिए उनकी डेट को, तीन महीने और ये चेयरमैन और एमडी रहने वाले हैं। तो ये भी एक बड़ी न्यूज़ है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए क्या हमें आने वाले टाइम में डिविडेंड मिल सकता है, तो बिल्कुल हाँ मिल सकता है। चौबीस बार कंपनी डिविडेंड्स दे चुकी है। और वही अगर देखें 2023 की बात करें तो कंपनी की ओर से फरवरी और अगस्त के महीने में डिविडेंड दिया गया। 2022 की बात करें फरवरी और अगस्त में डिविडेंड दिया गया है। 2021 की बात करें तो फरवरी 2021 में डिविडेंड मिला, 2021 के सितंबर में डिविडेंड मिला। तो हाईली चांसेस है कि कहीं ना कहीं 2024 के अगस्त में भी डिविडेंड मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें 2024 के फरवरी में भी कंपनी की ओर से एक डिविडेंड का अनाउंसमेंट कर दिया गया है। तो इस डिविडेंड के अनाउंसमेंट से ही पता चल जाता है कि कंपनी अपने सेम पैटर्न में डिविडेंड के अनाउंसमेंट्स करती आ रही है। तो हाईली चांसेस है कि कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर देखें चौबीस 2024 के अगस्त में भी यहाँ पर एक डिविडेंड का अनाउंसमेंट होगा ही होगा। तो इसके ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। और वही अगर देखिए आने वाले टाइम में काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट्स मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो 8 अगस्त 2024 क्वार्टर वन 2025 के रिजल्ट जो है कंपनी की ओर से अनाउंस किए जाएंगे। बिल्कुल डेट यहाँ पर अगर आप देखोगे फिक्स है, कंपनी की ओर से जो रिजल्ट्स है अनाउंस किए जाएंगे। तो इसके ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। बिल्कुल 9 अगस्त 2024 क्वार्टर वन के रिजल्ट्स अनाउंस हो गए, तो हो सकता है इसी डेट के अराउंड राउंड अगर देखें तो एक डिविडेंड का अनाउंसमेंट भी NHPC की ओर से यहाँ पर किया जा सकता है। तो वेट करेंगे आने वाले टाइम में क्या होता है। तो अब बात करते हैं इसके लेवल्स की कि लेवल्स किस तरीके से काम कर रहे हैं। NHPC की अगर हम बात करें तो, तो हम आ जाएंगे NHPC के लेवल्स के ऊपर और हम बात करेंगे इसे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर NHPC में अगर देखें तो फॉल देखने को मिलता है। आ, बिल्कुल जो लेवल्स की हमने बात की थी उन लेवल्स के ब्रेकडाउन के बाद शेयर जो है कंटिन्यू यहाँ पर गिर रहा है। बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखोगे स्टॉक में गिरावट हमें नज़र आती है। तो पहले भी हम इन लेवल्स के बारे में डिस्कशन कर चुके हैं, पर एक चीज़ मैंने क्लियर कर दी थी कि भले ही गिरावट हो बट डाउन साइड की ओर से एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जहाँ पे स्टॉक जो है सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा सकता है। पहले हमने एक बात किया था एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न के बारे में, जिसमें ऊपर से रेजिस्टेंस था, डाउन साइड की ओर से एक सपोर्ट था, प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम अगर आप देखो शेयर में नज़र आ जाते हैं। और इसी के साथ यहाँ पर ही हमें रेजिस्टेंस के साथ एक गिरावट नज़र आई, स्टॉक जो है काफ़ी हद तक यहाँ से गिरा, एक फॉल देखने को मिला। फिर उसके बाद जो है स्टॉक अगेन साइडवेज भी हमें देखने को मिला। फिर उसके बाद अगर देखें यहाँ से एक फॉल जो है कंटिन्यू हुआ, फिर उसके बाद अगेन ये साइडवेज रहा और अगेन यहाँ पर अगर देखें एक पैटर्न बना रहा है, एक साइडवेज पैटर्न बना रहा है और इस जोन को भी अगर ब्रेकडाउन दे देता है तो स्टॉक डाउन साइड की ओर से यहाँ पर सस्टेन करके ऊपर की ओर जा सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर आप ध्यान रखो। और 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर भी अगर आप देखो तो पहले भी ये स्टॉक जो है इस पर्टिकुलर रेंज पे सपोर्ट ले चुका है। यहाँ पर वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर आप देखो तो आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि कितनी बार यहाँ पर अगर देखें ये शेयर सपोर्ट ले, लेता हुआ हमें दिखाई दिया है। तो पहले अगर देखें इस पर्टिकुलर पॉइंट पे स्टॉक ने सपोर्ट लिया था, फिर ऊपर गया, ऊपर से रेजिस्टेंस फेस किया, फिर डाउन साइड की ओर आया, फिर अगेन सपोर्ट लेके स्टॉक में एक बड़े जंप देखे। हालांकि उससे पहले भी एक बार इसने यहाँ पर टेस्ट किया तो अगेन यहाँ पर आ रहा है। तो अगर अगेन सपोर्ट ये ले लेता है इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन के ऊपर तो स्टॉक में एक बड़ी रैली हमें यहाँ से देखने को मिल सकती है। एक बड़े जंप जो है स्टॉक में यहाँ से हमें देखने को मिल सकते हैं। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। और डे वन के टाइम फ्रेम पर भी अगर मैं आपको बताऊँ तो डे वन के टाइम फ्रेम पर भी अगर आप देखोगे तो ये ट्रेड लाइन काफ़ी हद तक आईएमपी और ये ट्रेड लाइन आइडेंटिफाई कराती है हमें कि स्टॉक में बड़े लेवल पर भी एक असेंडल टाइप ट्रायंगल बन रहा है। बिल्कुल यहाँ पर ऊपर से अगर आप देखो रेजिस्टेंस है, डाउन साइड की ओर से अगर आप देखोगे सपोर्ट नज़र आता है। इसे असेंडिंग टाइप ट्रायंगल के बाद अगर ब्रेकआउट हमें मिला तो स्टॉक में यहाँ से एक अच्छी रैली भी आ सकती है। तो ये सारे के सारे जो पॉइंट है वो काफ़ी हद तक इंटरेस्टिंग है। इस पर्टिकुलर शेयर में अगर देखिए बाइंग के लिए हमें आगे बढ़ाते हैं तो ये जो बड़े लेवल पे असेंडिंग टाइप ट्रायंगल बन रहा है तो इसका ब्रेकआउट अगर मिलता है तो शेयर में यहाँ से एक अच्छी रैली, अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को यहाँ पर मिल सकते हैं। इसके ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। SJVN की बात करते हैं तो SJVN में अगर आप देखो, हालांकि NHPC में और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर सस्टेन करता है और हाई लगाता है तो स्टॉक में अगर देखें आपको 10 से 17 रुपये तक, 10 से 12 रुपये तक के भी फ़ायदे हो सकते हैं। इसके ऊपर भी आपको ध्यान देना है। SJVN की बात करें तो एक सौ चालीस रुपये अस्सी पैसे के लेवल पे SJVN ने हमें क्लोजिंग दी। गिरावट रही SJVN में, गिरावट के बाद अगर देखिए गैप डाउन हुआ था उसके बाद रिकवरी रही, बट अगेन गिरावट यहाँ पर स्टार्ट हो गई, पाँच रुपये चौंसठ पैसे तक ये शेयर गिरा, बट तगड़े हाई स्टॉक लगाने वाला है। एक सौ चालीस रुपये अस्सी पैसे के लेवल पे स्टॉक ने अगर देखोगे तो क्लोजिंग हमें दी, गिरावट रही। पिछले पाँच दिन से स्टॉक तेरह रुपये गिर चुका है। एक महीने में स्टॉक में काफ़ी अच्छी ग्रोथ भी हमें देखने को मिली। एक सौ इकसठ का इसका ऑल टाइम हाई है और ये हाई जल्द ही ब्रेक यहाँ पर होने वाला है। SJVN के लेवल्स को हम डिस्कस करते हैं, यहाँ पर लेवल्स की बात करें तो स्टॉक में अगर देखें बिल्कुल फॉल देखने को मिला। सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न हमने इसमें भी डिस्कस किया हुआ था, पहले ही हमने क्लियर कर दिया था कि एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न है। ब्रेकडाउन हमें पहले मिल चुका था, हमने एक, एक चीज़ कही थी कि अगर सस्टेन कर जाता है तो स्टॉक में और एक फॉल आएगा। एग्जैक्टली वो चीज़ हमने देखी, स्टॉक में एक बड़े फॉल जो है कंटिन्यू हुआ है और स्टॉक जो है धीरे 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 डाउन साइड की ओर आ रहा है। तो यहाँ पर अगर ये सस्टेन कर लेता है तो स्टॉक में यहाँ से एक अच्छी रैली अगेन देखने को हमें मिल सकती है। तो बिल्कुल एक बड़ी बढ़त हमें अगेन देखने को मिल सकती है। और डाउन साइड की ओर से अगर देखो तो यहाँ पर मैं आपको डे वन के टाइम फ्रेम पर बताऊँ तो एक यहाँ पर भी जो NHPC में जो लेवल मैंने बताया तो एग्जैक्टली वही पैटर्न्स बन रहे हैं। इस पर्टिकुलर शेयर में भी अगर आप देखोगे तो एक असेंडिंग टाइप ट्रायंगल ही बन रहा है और सस्टेन अगर करता है तो स्टॉक में यहाँ से एक अच्छी रैली देखने को हमें मिल सकती है, बेहतरीन रिटर्न्स हमें यहाँ से देखने को मिल सकते हैं। तो वेट करेंगे यहाँ से स्टॉक में कितना बड़ा ब्रेकआउट हमें मिलता है। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली इन शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है।